कुछ शड़ पहले वहाँ एक भाई था जो मुझे यहाँ उपर आने के लिए निर्जेशित कर रहा था लेकिन मैं समझता हूँ उसने सोचा मैं की उपर आकर रास्ते पर और मुड़ कर वापिस आ गया भाई यदि आप यहाँ पर हैं तो मैं कुछ तो सुन रहा था जो हमारे हमारे अश्वेत नीगरो मित्र थे उनका यहाँ पर एक मंदिर है और वे इसे एलिया मुहमद कहते हैं या कुछ ऐसा ही है यूवा एलिया मुहमद वे एक आवाज के साथ उठ रहे हैं और कह रहे हैं कि वे लोग वह आवाज हैं जो इस गरबड़ी से अश्वेत जाती को बाहर निकालेंगे जिसे आप देखते हैं उसी चीज़ को उन उन मुस्लिमों की मस्जिद को जो यहाँ पर है इसके पीछे क्या बात है आप उसी बात पर क्यों नहीं जिखते यह गलत है वे अश्रीत लोग, सपट लोगों के जैसे ही हैं, बुरे लोग और सामने लोगों के जैसे ही हैं, वापस इसलाम की और नहीं, लेकिन मसी की और वापस जाना है, वही सिद्धान्त जो बाइबल सिखाता है, इसलाम वचन के विरुद है। इसने मनोविज्ञान को छोड़, कुछ भी उत्पन नहीं किया, मनोविज्ञान ठीक है, जब तक मनोविज्ञान वचन को इंकार नहीं करता है, लेकिन जब मनोविज्ञान वचन को इंकार करता है, तब मनोविज्ञान गलत है, यह एक अनिश्चित आवाज को देता है। वहा हरे किस्ता जैगी लेकिन परमेशर का वचन एशु ने ऐसा ही कहा धर्ती और आकास चल जाएंगे लेकिन मेरा वचन कभी नीट लेगा तो आपने देखा हमें वचन के साथ बने रहना जरूरी है उस आवाद के साथ बने रहना है